धुम्रपान ये एक ऐसी आदत है जो हमारे जीवनशेलिक का हिस्सा बन गया है ये नाक एवल आपके स्वास को नुकसान पहुचाता है बलकि आपके परिवार और समाज को भी नुकसान पहुचाता है इस आदत को छोड़ना ही हर धुम्रपान करने वाले का सबसे बड़ा सांत्रिक अंगों को भी प्रभावित कर सकता है इसके अलावा धुम्रपान भी आपके परिवार के सदस्यों को भी प्रभावित कर सकता है खास करकी छोटे बच्चों को धुम्रपान से मुक्ती पाना मुश्किल हो सकता है लेकिन ये संभव है एक सशक्त इच्छा सक्ती द आपके लिए इस खास कविता को पेश कर रहे हैं नो स्मोकिंग डुए पर जिससे लोग समझवाएं कि धुम्रपान आपके लिए कितना खतर राख है और आप इस चीज से कैसे जागरुक हो पाएं तो चलिए शुरू करते हैं मुझ से बादल के टुकडे फूंक कर रोज क्यों रूफ जलाते हैं लोग क्यों सिगरिड पीते हैं और पिलाते हैं लोग शुरू करते हैं दिन में एक से फिर दो तलग पहुंचे चड़ाया कुछ यार दोस्तों ने तो कश पे कश कीचे क्यों जहर पीने को उकसाते हैं फिर कुछ होगा यूँ कि शरीड धुका देने लगेगा सांस रुक रुक कर चलेगी और दिल तेज धड़कने लगेगा दिन भर चलेगी खांसी और हलक छिलने लगेगा प्यास बढ़ जाएगी और भूक का जोर घटने लगेगा मुझ से निकलेगा लहू और वो इतना सिहा लगेगा कि दिल से आवाज निकलेगी और मुम्किन कुछ ना लगेगा जिसे तुम पिया करते थे अब वो तुम्हें पीने लगेगा फिर सोचकर दिल रोएगा फिर सोचकर दिल रोएगा कि माबाप क्या सोचेंगे तुम्हें और तकलीफ ना हो ये सोचकर वो खुद को ही कोसेंगे फिर मंदिरों में दिये जलेंगे और मजदिदों में चादर चड़ेगी दान पुन्य भी बहुत होगा और कई जगे प्याओ खुलेगी पर ये जो कालिक जम गई है अंदर तक इतनी गहरी वो अब इन से कहां दुलेगी फिर उठोगे नीन से और एक सर्द कमरा होगा आँख खुलेगी तो नसो में खून टपकता होगा फिर भी तुमको तलब उठेगी तुम चीखोगे चिलाओगे और बिस्तर पे चारो और बैठा दोस्तों को पाओगे घरवालों को सारी सारी रात तुम रुलाओगे फिर एक कांपता सा हाद धीरे से उठाओगे मुझ पे रहम करो दोस्तों ये गिड़ गिड़ाओगे और याद करोगे जाते जाते क्यों उस चित्र से नहीं घबराते हैं लोग, क्यों सिगरिट पीते हैं और पिलाते हैं लोग दुम्रपान सेहत के लिए हानिका रखे